दोस्तों gl Master यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों नया सीरीज शुरू होने जा रहा है कल, जो women's T twenty Big Bash League जो शुरू होने जा रहा है। तो मैच ये सीरीज़ बेहतर जाने वाला है, बहुत शानदार सीरीज़ है। तो हम लोग ये मैच खेलेंगे, ये सीरीज़ खेलने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा के ज़्यादा मैं मैच का कवर करने की कोशिश करूँगा। तो ये मैच जो है कल ये BH-W vs ssw मतलब Brisbane Heat women's versus Sydney Sixers women के बीच में ये मैच होने वाला है। तो ज़बरदस्त मैच है, तो आप लोग ज़रूर gl खेलिए और विनिंग कीजिए और मेरे साथ जुड़े रहिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। और मैं जो जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, जो जो कैप्टन Vice Captain का चॉइस देने वाला हूँ, वो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तो बहुत बेहतर रिजल्ट आने वाला है। उम्मीद है आप लोग कल बहुत सारे विनिंग करके स्क्रीनशॉट भेजोगे मेरे जो gl Master टेलीग्राम जो ग्रुप है उधर। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। पहले क्या करूँगा मैं, दोनों टीमों का आपस में मतलब हेड टू हेड में बहुत सारे scorecard मेरे पास है पुराना, जो 2020 का है, 2021 का है, तो मैं सारे के सारे scorecard में दिखाने वाला हूँ। थोड़ा सा जल्दी में ही दिखाऊंगा, तो आप लोग ज़रूर अगर ज़रूरत है तो आप लोग ज़रूर स्क्रीनशॉट ले लेना। ठीक है दोस्तों, तो चलिए पहले scorecard देख लेते हैं, उसके बाद ड्रीम इलेवन पर जाकर टीम कॉम्बिनेशन क्या होने वाला है वो देख लेंगे, कैप्टन Vice Captain कौन कौन को बनाना चाहिए वो भी मैं बता दूंगा। तो चलिए पहले scorecard देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, इधर S S W versus B H W जो दो हज़ार बीस का ये scorecard है। देखिए Alyssa Healy S S W मतलब सिडनी सिक्सर्स के पहले बैटिंग किया था। देखिए एलिसा पेरी दो रन, उसके बाद एलिसा ए गार्डनर देखिए चौबीस, ई बर्न्स देखिए twenty three run, D van Niekerk शायद स्क्वाड में नहीं है, देखना पड़ेगा, मार्जिन कैप भी नहीं है शायद, देखना पड़ेगा। हाँ तो दोस्तों इधर से एस एल देखिए तीन रन और मैडी डिर्क देखिए डर्क देखिए दो रन, तो सात विकेट खोकर 123 रन बनाया था। इधर से देखिए जो BH-W का जो बॉलिंग एक्शन देखिए, जे जोनासन देखिए बहुत शानदार प्लेयर है, जिसको आप लोग कैप्टन Vice Captain जरूर बना के चलिएगा। उसके साथ साथ देखिए सैमी जो जेंस जॉनसन देखिए एक विकेट, डी किमिंस देखिए दो विकेट, एलिसा केर देखिए दो चार ओवर डाला डाली थी, उनतीस रन कोई विकेट नहीं मिला था। जॉर्ज प्रेस्टविच देखिए चार ओवर उनतीस रन एक विकेट और जी हैरिस देखिए एक ओवर तीन रन एक विकेट। जब चेस करने के लिए उतरा देखिए इधर से इधर से मैरिजिना कप तो नहीं है, एलिसा पेरी देखिए सॉरी बी बेथ मुनी देखिए ट्वेंटी फाइव रन बनाई थी, मैडी ग्रीन स्क्वाड में नहीं है, जे जोनासन देखिए ट्वेंटी थर्टी थ्री रन देखिए दो ओवर कन्फर्म सॉरी चार ओवर कन्फर्म बॉलिंग डाल रही है। उसके साथ साथ देखिए फर्स्ट डाउन पर बैटिंग करने के लिए आ रही है। तो ये बहुत शानदार कैप्टन Vice Captain का शानदार चॉइस है। और उसके साथ साथ जी हैरिस भी एक कैप्टन Vice Captain का बहुत शानदार चॉइस है। आप लोग एक बार क्या क्या कीजिएगा, इसको कैप्टन इसको वीसी देके चलिएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये भी दो से तीन ओवर बॉलिंग डाल सकती है। उसके बाद देखिए एल हैरिस पंद्रह रन, तो ये मैच आसानी से जीत चुका था। देखिए इधर से ssw का जो बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, इधर से मार्जिना का नहीं है, डी नायर का नहीं है। देखिए एलिसा पेरी साहब दो ओवर डाली थी, गार्डनर देखिए दो ओवर, ई बर्न्स देखिए एक ओवर, ए अली देखिए दो ओवर, कोई किसी को उतना खास परफॉर्मेंस नहीं निकल कर आई है। उसके साथ स्टे स्टेला कैम्पबेल देखिए एक ओवर पाँच रन एक विकेट, और किसी को उतना विकेट नहीं मिला। डिवियन नियर तो स्क्वाड में नहीं है, तो देख लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं दो दूसरा scorecard दिखाने वाला हूँ। इधर से देखिए दोस्तों फिर से SSW पहले बैटिंग किया था। ए हेली देखिए सोलह रन, ए पेरी देखिए चौदह रन, एसला गार्डनर देखिए ये भी एक शानदार कैप्टन Vice Captain का चॉइस है, ठीक है दोस्तों। और इसके साथ देखिए एन बोल्टन शायद स्क्वाड में नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए एक सौ उनसठ रन बनाया था दो विकेट खोकर। देखिए BH-W भी आसानी से ये मैच चेस कर लिया था। देखिए जी हैरिस देखिए ओपनिंग में आई थी, देखिए फिफ्टी फोर रन। जी रेडमाइन देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन से है ट्वेंटी सेवन रन। जी वोल देखिए फोर्टी एट और एल किमिंस देखिए ट्वेंटी थ्री रन। जब बैटिंग बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए इधर से राधा यादव जो है ये स्क्वाड में नहीं है इंडिया का, तो ये एक विकेट लिया था और किसी को विकेट नहीं मिला था, एक शायद रन आउट हुआ था। और जो BH-W का बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, एन हैंकॉक देखिए एक विकेट और जी प्रेस्टुइज देखिए एक विकेट और किसी को विकेट नहीं मिला था। तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेते। इधर से देखिए SSW पहले बैटिंग किया था, एक सौ बाईस रन बनाया था। देखिए आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए निया निया का तो नहीं है, ए हेली अभी बहुत परफॉर्मेंस कर रही है, तो इसको आप लोग जरूर पिक कीजिएगा। एलिसा हेली और बॉलिंग भी कर सकती है दो से तीन ओवर। उसके बाद देखिए उतना और कोई खास उतना नहीं बना पाई थी। BH-W फिर से जीत गई थी, देखिए चेस कर लिए थे। देखिए जे जोनासन थर्टी फोर रन, ठीक है, एल हैरिस था ट्वेंटी थ्री रन, मैडिगिन तो नहीं है। तो देखिए इधर से बॉलिंग परफॉर्मेंस देखिए इधर से एसएस का देखिए डेवन नियर का दो विकेट स्क्वायर में नहीं है, मार्जिना कैप भी नहीं है, ठीक है। और इधर से BH-W का परफॉर्मेंस देख लीजिए बॉलिंग का, देखिए इधर से जी प्रेस्टुइज कोई विकेट नहीं मिला, हैंकॉक को दो विकेट, कार को सिर्फ एक विकेट, जी हैरिस को देखिए दो विकेट मिला था, ठीक है। और scorecard देखिए SSW पहले बैटिंग किया था, एलिसा हेली देखिए चौरानवे रन बनाया था, देखिए फिफ्टी फोर रन, एलिसा हेली तेरह, उसके बाद कैप तो भाई नहीं है, स्क्वायर में नहीं है। उसके बाद देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए एसएस का, जे जो जेस जोनासन देखिए कैप्टन जो था देखिए चार विकेट लिए थे। देखिए एन हैंकॉक देखिए बार बार एन हैंकॉक की आ, नाम आ रही है, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा इस प्लेयर। इसका दस परसेंट सिलेक्शन है, तो इसको ज़रूर अगर खेलेगी तो ज़रूर पिक करके चलिएगा, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद देखो और कोई किसी को खास विकेट नहीं मिला था। मी एम ग्रीन तो नहीं है, रेड माइन चार रन बनाई थी, जेस जोनासन देखिए फिर से तीस रन बनाई और का, कार देखिए कार देखिए इधर अठारह रन बनाई थी। उसके बाद एन डे क्लार्क देखिए थर्टी टू रन बनाई थी। और इधर से पहले बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, एलिसा पेरी देखिए चार ओवर बॉलिंग की थी, देखिए तीन विकेट। इधर से गार्डनर देखिए तीन विकेट, इसके बाद एन बार्न्स ई बार्न्स के एक विकेट एक ओवर में, और डियर नियर को देखिए एक विकेट, ठीक है। और इधर से और स्कोर कुछ scorecard देख लेते हैं। इधर से फिर से देखिए एक scorecard SSW पहले बैटिंग की थी, हेली पाँच रन देखिए, एलिसा पेरी दो रन और गार्डनर देखिए चौबीस, ई बार्न्स तेईस, और इधर से तो इधर नहीं है इधर ये। इसके बाद देखिए बीएच का जो बॉलिंग परफॉर्मेंस इधर से ये सैमी जो जेनसन एक विकेट, जेस जोनासन दो विकेट, डी किमिस देखिए दो विकेट, जी प्रेस्टीज एक विकेट, जी हैरिस एक विकेट। और इधर से देखिए जब चेजिंग करने के लिए आया था आसानी से चेजिंग कर लिया था। बेथ मुनी देखिए पच्चीस रन बनाई थी, उसके बाद एम ग्रीन पच्चीस, जेस जोनासन thirty three, जी हैरिस ट्वेंटी सिक्स, एल हैरिस पंद्रह। देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस इधर से एस एस का सिर्फ डी वैन नियर का देखिए दो विकेट लिया था, उसके साथ एस कैम्पेबल देखिए एक विकेट और किसी को विकेट नहीं मिला था। ठीक है दोस्तों। और स्कोर कार्ड देखिए BH-w कितना खतरनाक टीम है। बेथ मुनी देखिए पचास रन बनाई थी, उसके बाद और उतना कोई खास नहीं बनाई थी। मैडी ग्रीन इक्कीस रन और एम हिंकली तेरह रन। देखिए ये बॉली बैटिंग भी कर लेती है थोड़ा वक्त। और एल हैरिस देखिए थर्टी सिक्स रन बनाई थी। और बॉलिंग परफॉर्मेंस देखिए इधर से एस एच सिल्वर होल्म्स देखिए थर्टी फाइव रन देकर चार विकेट सॉरी चार ओवर में दो विकेट ली थी। और इधर से ए गार्डनर एक विकेट और एस एल ए को देखिए एक विकेट मिला, किसी को विकेट नहीं मिला था। देखिए ऑल आउट किया था। ए हेली देखिए तेरह रन, पेरी देखिए ट्वेंटी सेवन, गार्डनर दस, मैडी डर्क देखिए तेरह और उतना खास नहीं है। देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस बी एच का एस जोनासन दो विकेट, सैमी जोजेंस दो विकेट और इधर से देखिए एमिली का तीन विकेट, जे हैरिस देखिए दो विकेट। तो बहुत शानदार प्लेयर है इन सारे प्लेयर ने आप लोगों को कैप्टन Vice Captain का एक शानदार चॉइस होने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए थोड़ा वक्त मेरे को BH-w का टीम थोड़ा वक्त स्ट्रांग लग रहा है। तो आप लोग अगर ज़्यादा से ज़्यादा टीम बना रहे हो तो आप लोग फिफ्टी फिफ्टी टीम कॉम्बिनेशन बनाइएगा, क्योंकि BH-w को प्रेफर करते हुए फिफ्टी परसेंट टीम बनाइएगा और ss-w को प्रेफर करते हुए फिफ्टी परसेंट टीम बनाइएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये big bash league है और वुमेन्स मैच है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्कोर कार्ड तो हम देख चुके हैं, तो अभी मैं ड्रीम इलेवन पर जाकर टीम कॉम्बिनेशन क्या होने वाला है वो देखूंगा। ठीक, चलिए दोस्तों दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन बनाने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि आप लोगों को वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट पे बता दीजिएगा, और अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूले और शेयर करना ना भूले आप लोगों के दोस्तों के बीच। और अभी तक मेरे चैनल को Subscribe कोई नहीं किए हो तो आप लोग जरूर Subscribe कर लीजिए, और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है gl Master वो भी आप लोग ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन होना है कैसे, आप लोग जो वीडियो देख रहे हो मेरा वीडियो को टाइटल को क्लिक कीजिए, टाइटल को क्लिक करने के बाद आप लोग जरूर डिस्क्रिप्शन पे चले जाओगे, उधर थोड़ा सा नीचे आके देखिएगा दो ब्लू कलर की लिंक है, दोनों लिंक को आप लोगों को ज्वाइन क्लिक करके ज्वाइन हो जाना चाहिए, क्योंकि एक मेरा चैनल है और एक मेरा ग्रुप है, जिधर ग्रुप में आप लोगों के साथ मैं आपस में बातचीत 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 करता हूं, और उसके साथ साथ मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उधर मैं after toss gl team provide कर देता हूं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं, टीम कॉम्बिनेशन क्या होने वाला है देख लेते हैं। देखिए इधर से बहुत सारे प्लेयर तो है, कोई खेलेगा कोई नहीं खेलेगा वो तो देखना पड़ेगा। तो अभी मैं एलिसा हेली और देखिए रेड माइन है, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा मैं BH-w को प्रेफर करते हुए टीम बनाऊंगा। और ये हेली अभी उतना परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही है और उतना खास फॉर्म पे नहीं है, तो इसलिए मैं थोड़ा बहुत रिस्क लेकर रेड माइन को ले रहा हूँ, रेड माइन को। तो देखना पड़ेगा अगर लाइनअप में कौन सा आगे बैटिंग करने के लिए आए आएगा और देखना पड़ेगा। और उसके साथ साथ लाइन लाइनअप पर कौन से नंबर पर कौन बैट्समैन आएगा वो भी देखना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो इधर से अभी मैं रेडमैन को लेकर चल रहा हूँ, एलिसा पेरी को इधर से ले रहा हूँ और एस बेट्स को। और इधर देखिए डैनी वैट जो है वो बहुत खतरनाक प्लेयर है, ये भी इसको मैं पिक कर रहा हूँ। और सूजी बेट्स अगर देखिएगा जो रिसेंट में वेस्ट इंडीज़ के साथ एक सीरीज चल रहा था इधर, लेकिन सूजी बेट्स बॉलिंग भी कर रही थे कर रही थी, तो इसलिए थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा। कैप्टन Vice Captain का ये भी एक बहुत शानदार चॉइस है। इस मैच में इस टीम दोनों टीमों में बहुत सारे कैप्टन Vice Captain का चॉइस है, तो आप लोग अगर ज़्यादा से ज़्यादा टीम बना रहे हो तो आप लोग आपस में कैप्टन Vice Captain रोटेट करके gl team बना लीजिएगा। जो कैप्टन Vice Captain का चॉइस है, मैं जो टीम कॉम्बिनेशन के बाद प्रीव्यू दिखाऊंगा उधर मैं बोल बोल दूंगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद और इधर कोई उतना खास नहीं है, लेकिन एम हिंकली देखिए दो परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन ये बहुत खतरनाक प्लेयर है, बॉलिंग भी अच्छा कर लेती है, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप लोग ज़रूर पिक करके चलिएगा। देख, देखना पड़ेगा कि ये खेल रही कि नहीं खेल रही है। अगर खेलेगा तो मैं किसी के ऊपर रिस्क लेकर इसको मैं पिक कर सकता हूँ, अभी मैं छोड़ रहा हूँ। उसके बाद देखिए इधर से गार्डनर है, कार है, जोनासन है और हैरिस है। चारों के चारों प्लेयर बहुत शानदार प्लेयर है, बैटिंग भी करेगी मिडिल ओवर पर और बॉलिंग भी करेगी, ठीक है दोस्तों। जोनासन जो है बहुत खतरनाक प्लेयर है, जो कैप्टन Vice Captain का शानदार चॉइस है, slow left slow left arm orthodox player है और पिच भी थोड़ा सा वक्त स्पिन को पेपर कर, कर रहा है, तो इसलिए इसको जरूर कैप्टन Vice Captain बना के चलिएगा, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद एमिली कैर भी बहुत शानदार चॉइस है, लेकिन इसका बैटिंग लाइनअप बहुत नीचे है, तो देखना पड़ेगा कल लाइनअप आने के बाद इसका बैटिंग ऑर्डर कौन कितने नंबर पर है। अगर थोड़ा बहुत नीचे रहेगा तो मैं इसको कैप्टन बना के नहीं चलूँगा, मैं पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि ये यूनिवर्सल कैप्टन Vice Captain का चॉइस है, फिफ्टी फोर परसेंट कैप्टन है शायद, तो इसको मैं ज़रूर छोड़कर नहीं दूंगा, लेकिन इसको कैप्टन Vice Captain नहीं, नहीं बनाऊंगा। उसके साथ साथ ये भी एक कैप्टन Vice Captain का चॉइस है गार्डनर, इसको मैं कैप्टन Vice Captain बना सकता हूँ। और इसके साथ साथ जी हैरिस जो है सेकंड डाउन पर बैटिंग करने के लिए आएगी और गार्डनर का भी सेकंड डाउन कभी फर्स्ट डाउन बैटिंग करने के लिए आता है, नहीं तो मिडिल ओवर पर भी बैटिंग करने के लिए आती है। उसके बाद देखिए बॉलिंग सेक्शन से एकलस्टोन अगर खेलेगी तो उसको जरूर पिक कीजिए करूँगा। और इसके बाद देखिए सॉरी मैं जो हैंकॉक का नाम बोला था हिंकली नहीं है, ये हैंकॉक है, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था नाम में, जो है ये प्लेयर नहीं है, जो प्लेयर है ये जिसका नाम मैं बोल रहा था एम हैंकॉक, ठीक है। इसको मैं पिक करने का कोशिश करूंगा कोई एक ऑलराउंडर को छोड़कर। अगर एमिली कार का बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे आएगी तो मैं इसको छोड़कर शायद इन हैंकॉक को भी पिक कर सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। आ, क्योंकि इसका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है तो इसलिए इसके ऊपर मैं रिस्क लेने वाला हूँ। उसके बाद देखिए जे कार को ज़रूर पिक कीजिएगा, ये डेथ ओवर पर बॉलिंग डाल सकती है। और इधर से अभी इसको अभी मैं हांगकांग को ले रहा हूँ और अगर कोई अच्छा प्लेयर खेलेगी तो देखना पड़ेगी, पड़ेगा। तो इधर से अभी मैं किसी को रिस्क लेना का नहीं पड़ रहा है, तो इसलिए मैं इसको ही पिक कर रहा हूँ। देखिए चार प्लेयर में एस एस डब्ल्यू के ऊपर लिया हूँ, तो अगर आप लोगों को थोड़ा सा रिस्क लग रहा है तो आप लोग हेली को पिक कर सकते हो। तो ऐसा कॉम्बिनेशन आप लोग ज़रूर बना लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। इधर से कैप्टन Vice Captain का जो चॉइस है, इधर से देखिए चारों के चारों जो ऑलराउंडर है ना, ये चारों के चारों ऑलराउंडर बहुत अच्छा शानदार कैप्टन Vice Captain का चॉइस है, ठीक है। तो क्या करोगे, जे हैरिस जोनासन के साथ हैरिस को पिक कीजिए, भी कैप्टन Vice Captain जोनासन को कैप्टन रखकर गार्डनर को बीसी कर दीजिए, जोनासन को कैप्टन रखकर कार को बीसी कीजिए, और इधर से जी हैरिस को कैप्टन रखकर जोनासन को बीसी, कार को बीसी, गार्डनर को बीसी, ऐसे करके बना लीजिएगा। और, और शानदार जो एक चॉइस होगा वो है जोनासन का आप लोग कैप्टन बना दीजिए, उसके साथ आप लोग वीसी का किसको कीजिएगा, ए ई पेरी को कीजिएगा, वाइट को कीजिएगा, कीजिएगा, बेट, बेट्स को आप लोग एक टीम में कैप्टन इसको वीसी और एक टीम में इसको वीसी, इसको कैप्टन रख के चलिएगा। उसके साथ देखिए इकल स्टोन को भी आप लोग कैप्टन Vice Captain दे के चल सकते हो। तो जो कैप्टन Vice Captain का जो मेन जो चॉइस है वो है ये जो चार ऑलराउंडर, इसके बाद ये है, और उसके साथ साथ देखिए सूजी बेट्स, डायट और ई पेरी थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये सात प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। सात से आठ प्लेयर कैप्टन Vice Captain का अच्छा चॉइस है। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि बहुत सारे प्लेयर हैं जो कैप्टन Vice Captain का अच्छा चॉइस है, तो इसलिए आप लोग जरूर देख के चलिएगा, कैप्टन Vice Captain आपस में रोटेट करते हुए टीम बना लीजिएगा। तो अभी मैं इसको कैप्टन दे देता हूँ, इधर गए जोनासन को मैं कैप्टन दे देता हूँ और सूजी बेट्स को मैं वीसी दे के चल चलूँगा। अगर सूजी बेट्स बॉलिंग करेगी तो हम लोगों के लिए बहुत बहुत बेहतर होने वाला है। बॉलिंग बैटिंग तो शानदार कर लेती है, अभी बॉलिंग भी करना शुरू कर दी है, तो इसलिए मैं थोड़ा बहुत रिस्क लेकर इसको ही वीसी बना के चल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो ये मेरा टीम अभी रहेगा और थोड़ा बहुत चेंज होगा तो मैं ज़रूर टेलीग्राम पर तो G L G L master Telegram channel पर तो मैं टीम दे ही दूंगा, तो मेरे साथ आप लोग जुड़े रहिएगा। और मेरा वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट पे बता दीजिएगा, और आप लोगों के दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूले, और मेरे चैनल तक अभी तक कोई Subscribe नहीं किया तो जरूर Subscribe कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया है। तो इस मैच के अपडेट के साथ आप लोगों के साथ मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय।